Channel medical and nurses hub, मेरा नाम है कीर्ति। आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन लेके आए हैं आपके लिए। तो एमपी में फिर से वैकेंसी निकाली गई है सीएचओ के लिए, आज ही नोटिफिकेशन आया है। तो जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो जो वैकेंसी निकली है इसी साल के लिए निकाली गई है, तो आप लोग पूरा नोटिफिकेशन एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि जो यहाँ पर वैकेंसी निकली है यहाँ पर साफ कहा गया है कि एनएचएम के अंतर्गत जो एमपी में सीएचओ की पोस्ट निकाली गई है सीसीएच सर्टिफिकेट में प्रवेश के लिए, एंड then after आपको सीएचओ की पोस्ट पर नियुक्त किया जाएगा। तो 2021-2022 के लिए रहेगी ये वैकेंसी। तो यहाँ पर हम रूल बुक पढ़ते हैं कि कौन इसमें फॉर्म फिलअप कर सकता है और कौन नहीं कर सकता, कितनी वैकेंसी है, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आपकी। तो टोटल यहाँ पर वैकेंसी की बात की जाए तो 2850, 2850 वैकेंसी निकली है। जून बैच के लिए 585, जुलाई के लिए 1680 और अक्टूबर के लिए 585। तो छः छः महीने की ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो यहाँ पर इस वैकेंसी सीएचओ में क्या होता है कि मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो जहाँ पर मेल और फीमेल जब दोनों अप्लाई कर सकते हैं तो यहाँ पर वैकेंसी सभी के लिए हेल्पफुल रहेंगी। यहाँ पर साफ कहा है कि प्रत्येक वर्ग में 33% सीटें या फिर पद महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। तो यहाँ पर हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन की, क्योंकि मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग यही होती है कि कौन अप्लाई कर सकता है और कौन नहीं। तो यहाँ पर सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ में प्रवेश के लिए BSc nursing, GNM nursing, post basic BSc nursing, ये तीनों अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन? BSC नर्सिंग वाले, पोस्ट बेसिक BSC नर्सिंग वाले और GNM वाले। तो यहाँ पर कहा गया है कि जिनके पास BAMS है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, बट आपके यहाँ पर GNM, BSc, post basic BSc nursing वालों के लिए तो विथ रजिस्ट्रेशन के कहा गया है, बट यहाँ पर जो BAMS वाले हैं उनके लिए कहा गया है कि आपने BAMS पास कर ली हो, साथ ही साथ आपकी इंटर्नशिप भी कंप्लीट हो चुकी हो। क्या आपकी इंटर्नशिप कंप्लीट हो चुकी हो, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो इस बार BSc nursing, post basic BSc nursing, GNM, तो ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ BAMS वालों को भी इस कैटेगरी में अब ला के रख दिया गया है, तो BAMS वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं हम एज लिमिट की, तो एज लिमिट रहेगी आपकी आयु सीमा है जो 21 से 40 वर्ष, 21 साल से लेके 40 साल तक की एज ग्रुप के लोग अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज काउंटिंग होगी 1 मई 2021 के अकॉर्डिंग। यहाँ पर जो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, निशक्त जन, महिलाएं अनारक्षित हो या फिर आरक्षित कैटेगरी की पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। तो जो फीमेल कैटेगरी के लोग अप्लाई करते हैं, चाहे वो जनरल से हो, उनके लिए भी पाँच साल की एज में छूट दी जाएगी। और आपको मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना अनिवार्य है। यहाँ पर एक कंडीशन रख दी गई है, यदि आप लोग सोचते हैं कि आपके पास कहीं का भी रजिस्ट्रेशन हो तो वो चलेगा, बट आपके पास क्या होना चाहिए, एमपी में रहने का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। यदि आपने अपनी नर्सिंग कहीं से भी की हो, चाहे राजस्थान से कर ली हो, ग्वालियर से की हो या फिर कहीं से भी की हो आपने, वो मैटर नहीं करता, बिहार से की हो, तो यहाँ पर जिनके पास अलग अलग स्टेट का नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन है वो अप्लाई कर सकते हैं, बट आपके पास मध्य प्रदेश का मूल निवास प्रमाण पत्र होना जरूरी है। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुए हैं तो 15 मई से 31 मई तक फॉर्म फिलअप होने वाले हैं। लास्ट डेट क्या है, 31 मई 2021, 15 मई आज से ही स्टार्ट हुए हैं फॉर्म। लास्ट डेट भी यहाँ पर फिर से बताई हुई है कि 31 मई है। और यहाँ पर कहा गया है कि जब आप जो एग्ज़ाम यहाँ पर प्रशिक्षण आपका जो बैच रहेगा छः छः महीने की ट्रेनिंग के लिए, आप अपना जब बैच में पास आउट हो जाएंगे एग्ज़ाम के बाद, छः महीने की ट्रेनिंग के बाद, तो आपको जो एग्ज़ाम होते हैं दो पेपर कंडक्ट करवाए जाते हैं, तो उसके बाद आपको as a C H O post कर दिया जाएगा। यहाँ पर साफ कहा गया है कि जो आपकी पोस्टिंग होगी वो शहरी क्षेत्रों में नहीं होगी। जो भी उप स्वास्थ्य केंद्र होते हैं, सब हेल्थ सेंटर होते हैं, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर होते हैं, तो वो जनरली ग्रामीण क्षेत्रों में ही रहते हैं, तो आपको वहाँ पर जाके काम करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पर बात करेंगे हम कि जो जून 2021, जुलाई 2021 और अक्टूबर 2021 का बैच रहेगा उसको किस प्रकार से रखा जाएगा। तो यहाँ पर कहा है कि ये नियम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश के सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ के प्रोग्राम स्टडी सेंटर में प्रशिक्षण हेतु चयन परीक्षा के नियम कहलाएंगे। जैसा कि पहले हुआ है कि जून का बैच एग्जाम एक बार कंडक्ट होगा, बट आपको जून के बैच में, जुलाई के बैच में, अक्टूबर के बैच में, तो इन तीनों बैच में अलग अलग है जो रखे जाएंगे। यहाँ पर बात करेंगे कि आपके लिए कितनी पोस्ट रहने वाली हैं, तो टोटल यहाँ पर 2850 वैकेंसी है। जून 2021 में जो बैच स्टार्ट होगा उसमें पाँच सौ पचासी पोस्ट हैं। जुलाई में जो स्टार्ट होगा 1680 वैकेंसी है इसके लिए, और पाँच सौ पचासी अक्टूबर बैच के लिए रहेंगी। तो टोटल मिला के 2850 पोस्ट हैं। इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, आपके पास आईएनसी का रजिस्ट्रेशन है, किसी भी स्टेट का रजिस्ट्रेशन है तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं, बट आपके पास मध्य प्रदेश का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो।
नेक्स्ट यहाँ पर बात की जाए कि 441 सीटों का जो आवंटन है पिछड़ा वर्ग की शेष सीटों के अनुसार रखा जाएगा। बाकी 33 परसेंट सीटें हैं जो फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व रहेंगी। यहाँ पर आपका ऑनलाइन रिटर्न टेस्ट होगा। यहाँ पर साफ कहा गया है online written test for certificate course in community health selection test होगा, लिखित परीक्षा होगी आपकी। और यहाँ पर जो मध्य प्रदेश मेडिकल साइंस यूनिवर्सिटी है, एमपीएमएसयू है, उसके अकॉर्डिंग आपको कॉलेज आवंटित किए जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर जो सीसीएच का कोर्स रहने वाला है, तो यहाँ पर मेरिट के अनुसार उम्मीदवारों को जून, अक्टूबर और जुलाई के उसमें है जो रखा जाएगा। तो जून में जो बैच होंगे जून और अक्टूबर के, उनको एमपीएमएसयू के द्वारा दिया जाएगा और इग्नू वाले हैं जो जुलाई 2021 के सत्र में आवंटित किए जाएंगे। यहाँ पर नेक्स्ट बात की जाए कि आपके पास क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए अप्लाई करने के लिए, तो यहाँ पर कहा गया है कि आपके पास भारतीय उपचर्या परिषद नई दिल्ली अथवा मध्य प्रदेश उपचर्या परिषद या फिर आपके पास आईएनसी का रजिस्ट्रेशन हो या फिर एमपी नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन हो, तो आप BSc nursing, post basic BSc nursing और GNM वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर साफ कहा है कि जो मध्य प्रदेश के हो या फिर अन्य राज्य से आपके पास नर्सिंग रजिस्ट्रेशन हो, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर राजस्थान, बिहार, पंजाब, उड़ीसा सभी जगह के अप्लाई कर सकते हैं, बट एमपी का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं तो बीएमएस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, बट आपकी इंटर्नशिप का जो प्रमाण पत्र है वो आपको लगाना होगा कि आपकी इंटर्नशिप कंप्लीट हो गई है, अदरवाइज आपका फॉर्म है जो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कि आपका जो पोस्टिंग होगी वो संविदा के आधार जो पोस्टिंग होगी, तो यहाँ पर जो पहले से संविदा बेस पर काम कर रहे हैं उनको एक अपना एनओसी लगाना होगा कि आप जो जॉब पहले कर रहे हैं उसको छोड़ रहे हैं और यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर एमपी का मूल निवास मूल निवासी होना चाहिए, आपके पास एमपी का मध्य प्रदेश का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ आरक्षण संबंधी नियम है जो कि पहले बता दिए गए हैं कि तैंतीस परसेंट सीट हैं जो महिलाओं के लिए हैं, जो पोस्ट है यहाँ पर एमपी गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित की गई हैं। एज रिलैक्सेशन में भी आपको बता दिया गया है। और यहाँ पर कहा गया है कि स्पष्टीकरण के तौर पर आयु सीमा की गणना आपके दसवीं के प्रमाण पत्र के आधार पर की जाएगी। टेंथ क्लास का जो हाई स्कूल प्रमाण पत्र होगा, आपका अंक सूची होगी, उसमें जो एज दी होगी, डेट ऑफ बर्थ होगी, उसके अकॉर्डिंग किया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपके लिए निहरताएं बताई गई हैं कि आप लोग कहाँ से BSC किए हैं तो आपकी वो मान्य नहीं की जाएगी। यदि आपने BSC नर्सिंग अपनी इग्नू से की हो, भोज विश्वविद्यालय से की हो, फिर डिस्टेंस लर्निंग से की हो, वो लोग यहाँ पर अप्लाई ना करें। तो जब आप अप्लाई करें पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लें। आपको अप्लाई सैम्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे पहले फॉर्म फिलअप होते थे वहीं से करना है। देन आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें बताई गई हैं कि क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए हैं।
तो 31 मई 2021 रात के 12 बजे तक लास्ट डेट रखी गई है। ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है आपको। यहाँ पर कहा गया है कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या क्या अपलोड करने के लिए चाहिए। तो BSc nursing, post basic BSc nursing, GNM एवं BAMS की उत्तीर्ण अंक सूची अपलोड करने के लिए चाहिए। BAMS वाले अप्लाई करते हैं तो आपको इंटर्नशिप कंप्लीट होने का प्रमाण पत्र लगाना है। रजिस्ट्रेशन आप लगाते हैं तो आईएनसी का हो आपके पास, एमपी का हो, किसी भी स्टेट का हो तो वो लगाना है। दसवीं की उत्तीर्ण अंक सूची, मूल निवास प्रमाण पत्र और आपका जाति प्रमाण पत्र यदि जो अदर कैटेगरी से अप्लाई करते हैं। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट अपना प्रमाण पत्र लगाएं, दिव्यांगता वाले अपना लगाएं। तो यहाँ पर ज़्यादा ऐसे कुछ खास डॉक्यूमेंट नहीं मंगाए हैं। आप अप्लाई करें तो सेम्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ से आपके लिए अपलोड करना है अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स जो फॉर्म फिलअप करते हैं। और एग्ज़ाम डेट आपको सात दिन पहले बता दी जाएगी। परीक्षा की तिथि यहाँ पर कहा है कि सात दिन पहले बता दी जाएगी। बात करें एग्ज़ाम की तो सौ नंबर का पेपर होगा आपका, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे यहाँ पर आपके। तो हर एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन होंगे जिसमें से आपको एक आंसर सही करना है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पर। परीक्षा की अवधि दो घंटे होगी। परीक्षा केंद्र रहेंगे, सेंटर रहेंगे, वो सेम्स के द्वारा निर्धारित किए जाएंगे। मिनिमम आपको 40 परसेंट मार्क्स जो लाना ज़रूरी है, जो सेम्स के द्वारा ऑनलाइन परीक्षा करवाई जाएगी। 40 परसेंट आपको नंबर लाना ज़रूरी है। बात करेंगे प्रवेश की, मतलब आपका जो प्रवेश परीक्षा होगी उसके बाद आपका जो रिज़ल्ट आएगा वो मेरिट बेस पर आपको कॉलेज दिए जाएंगे कि आपको कहाँ पर अपनी सिक्स मंथ की ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है। और यहाँ पर बात की जाती है कि यदि किसी के सेम नंबर आते हैं उनको किस कैटेगरी से लिया जाएगा। प्रोग्राम स्टडी सेंटर, आप पूरा नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ लेना एक बार। तो जो भी लोग अप्लाई करें वो सेम्स के द्वारा आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और तब भी आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग मेरा WhatsApp नंबर सबके पास है। और यहाँ पर आपका छः महीने की ट्रेनिंग के बाद आपको एक बॉन्ड साइन करवाया जाएगा कि आप तीन साल तक एटलीस्ट काम करेंगे। यदि जॉब नहीं करते हैं तो आपको दो लाख रुपए पे करना होगा। और यहाँ पर जो बॉन्ड साइन होगा तो यहाँ पर कहा गया है कि सैलरी की बात की जाए तो आपको दस हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे as an stipend. Then after आपके लिए जब आपका जो कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद जो सैलरी दी जाती है वही पे की जाएगी, जैसे कि पहले दी जाती है 40,000 पर मंथ। तो I hope आपको वैकेंसी हेल्पफुल रही हो। बात करते हैं आपको कैसे कहाँ जाना है, तो प्रेस एडवर्टाइजमेंट आप यहाँ से एक बार पढ़ लेंगे पूरा, जो कि तेरह मई को रिलीज़ किया गया है 2850 कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट के लिए। तो मैंने आपको ये बता दिया कि कहाँ से कैसे अप्लाई करना है, कितनी पोस्ट है, कौन अप्लाई कर सकता है, तो सभी चीज़ें ये यहाँ पर आप शॉर्ट में पूरा नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं कि आपको सैलरी कितनी दी जाएगी, पंद्रह हज़ार जब आप सॉरी टेन थाउजेंड आपके जब जो CHO की ट्रेनिंग चल रही हो उसमें जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तो उसके बाद पच्चीस हज़ार पर मंथ है और बाकी इंसेंटिव मिला के आपको पंद्रह है, तो टोटल 40,000 पर मंथ आपको पे किया जाएगा। और बाकी की चीज़ें आप पूरा TOR जो टर्म्स ऑफ कंडीशन है, रूल बुक है, उसमें पढ़ सकते हैं। यहाँ डायरेक्ट जाके आपको अप्लाई करने पे क्लिक करेंगे जैसे ही आप, तो ये रहा, यदि आपका न्यू रजिस्ट्रेशन है तो आपको इस तरीके से पूरा आपको अप्लाई कर देना है। 31 मई लास्ट डेट है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि WhatsApp पर मैसेज करें, कॉल ना करें। जब भी मेरे पास टाइम रहता है मैं तुरंत रिस्पॉन्ड करती हूँ। तो guys thank you for watching us, bye bye.